इंकलाब रेस कंबरी रेस कंबरी मुसाबर अम्वानी कंबरी मुसाबर ऐसा जी पांच साल पहले यहां पर एक हमारे समाज का चोकिन जाया था उसने हम लोगों पर दवाब बना करके हमारी गाड़ियों को कुछ टूल लगवा दिया जबकि जो हदार दस में यह जब टूल लगा था और यह टूल यहां पर दो किलोमेटर आ गया उस समय इमांदारी की बात यह हुई थी कि जो टूल पे इंचार जाये एक ओम बीर नाम का उसके साथ कुछ आदमी ओड़ते टूल के उन्होंने एस्ट्यम साब के सामने यह कहा था अगर बंधवाड़ी की गाड़ी लोकल गाड़ी है बंधवाड़ी टूल पे फ्री होंगी तो पाली मौताबाद की लोकल गाड़ियां भी यहां चाहे वो ट्रक है टंपू है कार है मोटर सायल कुछ भी है वो भी फ्री होंगे और हमने उन लोगों को सबूत भी दिये मगर वो लोग नहीं माने उससे आज से एक साल पहले यहां के सतानिय थाना इंचार्ज सौनलाल जी ने भी यहांपर एक मीटिंग बलाई थी टोल टेक्स वालों ने मुद्धा उठाये था उन्होंने भी फिर यह बात उठाई थी कि हम टोल टेक्स बढ़ाना चाहते हैं सौनबाल जी ने भी हमने सभी गाउवालों से यह कहाता कि आप लोग हमें यह बताओ टोल किस बात का ले रहे हैं आप हमारे पत्कार बंद्वो विश्व का चौथा सतंबो आप लोग आप दुनिया की सच्चाई को दिखाते हो आप लोगों से मैं पूछना चाहता हूं कि आप लोग रोज खबर चापते हो इस फरिदावाद में पाली गाउं से लेकर बनलंगड तक क्या आप जा सकते हो आप लोग यहीं रहते हो लोग लोग क्या पाली गाउं से सैनी कलोनी तक कितनी दुरगटना है हुई है भागरी गाउं में क्या हाल है किस चीज़ का टोल दे हम लोग और जब कि सारी सड़के टूटी पड़ी हैं जब हम उनको लोग बोलते हैं कि हमारे रोड़ बनाया जा तो लोग यह कहते हैं कि सतानिय विधायक और परशासन को हम पैसे देते हैं हम किस बात के लिए सड़कों बढाएं ऐसा कौन कहता है टोल टैक्स वाले भागरी गाउं में आप देख लो आज की तारीक में भी कितने एक्सडेंट होते हैं पाली गाउं तक जाने में एक इन चार्ज हमारे पास आयता जब पूरे हिंदूस्तान में किसानों ने रोड पूरे जाम कर रखे थे पश्च्वी उत्तर पर देश पंजाब हर्याने के सभी टोल किसानों ने फ्री किये हुए थे उन्होंने कहा था कि परदान जी आप इस टोल को मत फ्री करना मेरी नौक सबी को पता है दो महीने करेशर जॉन परियावरन के चक्कर में बंद रहा सभी गाडियां दिल्ली में बंद हो गी थी आपको भी पता है उसके बावजूद भी हम लोगों को बार बार ये टूल टेक्स वाले पूरी दुनिया में जब कोराना महामारी फैल रही है तीसरी ल वाले गरीब लोगों को लूटने की कोशिश कर रहा है कितना टोल लेते हैं परती वेक्ति से गाडियों का चक्कर का टोल लेते हैं जब कि 24 घंटा का टोल होना चाहिए नहीं लूट बचा रखिया है अब कहते हैं हम इनको 800 करेंगे डबल करेंगे जब जब कोराना की लहरा आती है यह देश के डाकू चाहिए अदानी हो अंबानी हो यह इस देश को लूटने का काम करते हैं यह लगता है ऐसा क्या नया कर दिया जो 400-800 करने सिदा कुछ भी नहीं किया एक भी कही सडक में कही लूटने का काम करते हैं और हम उस चाबाज सिपाई उस चाबाज के रवाल की सेना के जिनों ने जब अमबानी ने दिल्ली में बिजली बहंगी की थी उनके खम्में उखार कर भैक दिये थे और खुद बिजली लगाए थी खम्में पिट रहा हम इसके कूल के तार-तार भी खेर देंगे कभी इसके दिमाग में गल्स में भी होना लेकिन प्रदान जी 17 साल का एग्रिमेंट वहा था है रिलाइंस के साथ की हम लोग टेक्स जो है हम अपनी अगर सरकार उपर नीचे होती है तो हम अपनी मनमानी से टेक्स भी बढ़ा सकते हैं 2010 में टूल लगा था दो तूल फिरी होना चाहिए हम लोग एक रुप्या भी नहीं देंगे चाहिए महाराष्ट यूपी हो पंजाब हो अरियाने में कहीं भी आप चले जाओ हर जगे लोकल लोगों के लिए टूल फिरी है आज पाली चौकी पर आए हैं क्या रवीया रहा है यहां पाली चौकी की पाली चार्ज थाना इंचार्ज हमारे लोगों को जो ट्रक माली के रोज कही दिन से फॉन करके बुला रहे हैं कि वाई टूल टेक्स वालों की एप्लिकेशन आई हुई है टूल बढ़ाना चाहते हैं हराज भी करका बुलाना चाहते हैं हम सब लोग ऐसे हैं मर जाएंगे टूल नहीं बढ़ाने देंगे किसी भी कीवत पर अब इसको फ्री करवाने के लिए आज कि यहां का टूल फ्री होना चाहिए और प्रशाचर ने आपकी बात नहीं मानी तो अगला स्टेप क्या होगा आपका अगार इन्हों ने हमारी बात नहीं मानी इनके बाप भी मौना अगर ये नहीं मानने तो हम रोड को भी फूल को ही उठा देंगे बम यह नहींने यृट तो टूटा पड़ा है यह से चले जाए बलगष तक चले जाई पूरे इलाके के लोग सामिल है हमारे साथ हम तोल नहीं देंगे आप पाली से बनलंगड चले जाओ और जो रास्ता है वहां इतने बड़े खटे हो रहे हैं कि आदमी एक घंटा लगता और आदमी वहां जाने से कत्राता है आज हम यहां पर आए हैं परसासन के बुलाने के ब साथ को जाना पड़ा है तो हम आज नहीं आते तो आप लोग यह कहते हैं कि शायदे परदान भी गया है जैसे कि हाग सतानिय विधायक और परसासन भीका हुआ है इसलिए हम आगामी समय ले लो फिर अगली मीटिंग कर लेते हैं अगामी समय जब यह देंगे जब देंगे ह ुल वालों ने किसी को खरीदनेगी या इस तरह की ब्लेक मेलिंग कि को सखी वशूल को बंध कर दिया जाएकां ृहरा लगी लूप यह है हिंदुस्तान जाग रहा है लग